तो फाइनली गाइस जितने भी छात्रों ने UP scholarship के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है तो सभी स्टूडेंट बेसब्री से वेट कर रहे थे कि उनका फाइनल एंड ओरिजिनल स्टेटस कब तक शो होगा। तो गाइस आज की डेट में आपका फाइनल स्टेटस शो होने लग गया है। मैंने आपको कल वाले वीडियो में ही बताया था कि आपका जो स्टेटस है कल से शो होने होने लग जाएगा। तो गाइस आपको पता होगा कि कल से आपका स्टेटस शो कर रहा है, लेकिन काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके डिमांड्स आ रहे थे कि सर मेरा स्टेटस ऐसा शो कर रहा है तो मेरा पैसा कब तक आएगा, या फिर मेरा पैसा, मेरा स्टेटस ऐसा शो कर रहा है तो क्या मेरा पैसा आएगा कि नहीं आएगा। तो गाइस आज के वीडियो में हम सब कंप्लीटली जानने वाले हैं, तो प्लीज़ आप वीडियो को स्किप करके मत देखना, ओके। अब भाई सबसे पहले यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि मान लीजिए आपके स्टेटस में सबसे पहले यहाँ पे आप कंफर्म कर लो कि आपका जो फॉर्म है यहाँ पे कंप्लीटली यहाँ पे दो हज़ार तेईस चौबीस वाला है, ताकि बहुत से बच्चे क्या करते हैं कि बोलते हैं सर ये पुराना स्टेटस है, तो यहाँ पे आप साफ साफ देख पाएंगे कि देख पाएंगे कि आपका जो ये स्टेटस है दो हज़ार चौबीस वाला है। अब यहाँ पे गाइस आपके लिए सबसे मेन पॉइंट क्या है, यहाँ पे देखिए कि फाइनल जो इनका सबमिशन था ये, ये हुआ था दो तारीख पहला महीना दो हज़ार चौबीस को, मतलब कि दो जनवरी को हुआ था। लेकिन इनका जो स्टेटस एट इंस्टीट्यूशन लेवल से फॉरवर्डेड हुआ था यहाँ पे, ये हुआ था कब, सत्रह तारीख पहला महीना दो हज़ार चौबीस को हुआ था, सत्रह जनवरी को हुआ था। अब गाइस इनका है अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस है response, respond, response pending by PFMS, मतलब गाइस कि इनका पीएफएमएस से कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इनका पैसा नहीं आ पाएगा। यहाँ पे आपको साफ साफ बताया जा रहा है कि pending at district scholarship committee अगर ऐसा आपका शो कर रहा है तो इस केस में गाइस आपका पैसा तो नहीं आ पाएगा, लेकिन जो भी आपके मिस्टेक्स हैं, चाहे आपका आधार कार्ड का मिस्टेक रहा हो या फिर आपके रोल नंबर में या फिर आपके डेट ऑफ बर्थ में कोई ना कोई आपके मिस्टेक ऐसे हैं जिसकी वजह से आपका पेंडिंग यहाँ पे स्टेटस शो कर रहा है। लेकिन गाइस अगर मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पेंडिंग शो कर रहा है तो आप करेक्शन कर पाएंगे, जो कि आपका जो पोर्टल है और नौ से नौ तारीख को ओपन हो जाएगा करेक्शन वाला, आप करेक्शन कर पाएंगे। अगर मान लीजिए आपका अदर स्टेटस शो कर रहा है, आपका वेरीफाई शो कर रहा है, तो गाइस आपका पैसा आएगा। चलिए गाइस पहले जान लेते हैं कि आखिर में आपका पैसा कब से आएगा। तो यहाँ पे गाइस आपके सामने मैं ऑफिशियल नोटिस में ओपन कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख पाएंगे जहाँ पे आपको साफ साफ बताया जा रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि मान लीजिए अगर आपका फॉर्म जो फॉरवर्ड हो चुका है तो यहाँ पे बताया गया कि धनराशि का अंतर अंतरण यहाँ पे जनपद स्तरीय विभागीय अधिकारी के डिजिटल सिग्नेचर से लाख डाटा के आधार पर सही करेक्ट डाटा वाले छात्रों को पीएफएमएस प्रणाली के माध्यम से छात्र छात्राओं के आधार सीडेड एनपीसीआई में मैट बैंक खातों में सीधे धनराशि अंतरित किया जाना बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस से। तो गाइस अगर आपका स्टेटस पूर्ण रूप से वेरीफाई शो कर रहा है तो आपका पैसा बाईस फरवरी तक आ जाएगा। अगर मान लीजिए आपका थोड़ा कोई प्रॉब्लम है, कोई एरर्स हैं, आप करेक्शन जब करेंगे गाइस ना, करेक्शन करने के बाद आपका बाईस मार्च की आएगा, बाईस मार्च को आएगा। गाइस मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूँ कि मान लीजिए बहुत से ऐसे स्टेटस वाले बच्चे हैं जिनका फॉर्म वेरीफाई होगा, तो जिनका वेरीफाई होगा, जो जिनका अभी रिसेंट में वेरीफाई हुआ है तो उनका पैसा कब आएगा? उनका पैसा 22 फरवरी तक आ जाएगा। और जिनका पेंडिंग शो कर रहा है या फिर कोई एरर शो कर रहा है तो इनका जो पैसा आएगा 22 मार्च तक आएगा, क्योंकि ये करेक्शन करेंगे। करेक्शन करने के बाद फिर पुनः आपका स्टेटस अपडेट किया जाएगा, इसके बाद पैसा आपका भेजा जाएगा। तो ऐसे में अगर आपने पहले ही आपका वेरीफाई है तो आपका पैसा 22 फरवरी को आएगा। अगर आपका थोड़ा लेट वेरीफाई हुआ होगा तो इस केस में गाइस आपका 22 मार्च तक पैसा आपका आएगा। अब गाइस मान लीजिए आपका कुछ अदर ही इशू शो कर रहा है, चाहे आपका रिजेक्ट कर दिया गया हो, तो इस केस में गाइस क्या होगा कि आपका पैसा नहीं आ पाएगा। तो फटाफट से पहले आप क्या करना, अपने स्टेटस की जांच कर ले कि आपका क्या शो कर रहा है। अगर आपका गाइस जो भी स्टेटस शो कर रहा है, आपको मैं पहले बता दूं कि आप अपने स्टेटस की जांच कहां से कर पाएंगे। तो गाइस आपको सिंपल में क्या करना है, स्टेटस की जांच करने के लिए गूगल पे आना होगा और यहाँ पे सर्च करना है C M help dot in. जैसे आप C M help dot in search करते हैं, आपके सामने सी एम हेल्प की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपके सामने नया इंटरफेस आ जाएगा। आपको सिंपल में नीचे यहाँ पे आना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे नीचे आते हैं ना, तो यहाँ पे आप देख पाएंगे UP scholarship status 2023-24, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जस्ट आउट गाइस आप नीचे यहाँ पे आ जाएंगे। नीचे यहाँ पे आने के बाद ना आपको नीचे आना है यहाँ पे। अब नीचे यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे क्या है, प्री मैट्रिक नाइन टेन जो स्टूडेंट हैं यहाँ पे फ्रेश वाले फ्रेश पे क्लिक करके रिन्यूअल रिन्यूअल पर क्लिक करके अपने स्टेटस की जांच कर सकते हैं। तो फटाफट से गाइस आप क्लिक करो, यहाँ से स्टेटस की जांच कर लेना। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है स्टेटस जांच करने में तो आप हमारा इंस्टाग्राम I D एडवंसी टू फोर फाइव सिक्स पे मैसेज कर देना, मैं आपका खुद से चेक करके आपको बता दूंगा। और गाइस अगर मान लीजिए आपका सब कुछ वेरीफाई शो कर रहा है तो आपके लिए खुशखबरी है। अगर कोई प्रॉब्लम है तो गाइस आपको करेक्शन करना होगा या फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब गाइस यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर डाले, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाले, पासवर्ड डाले, कैप्चा डाले और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देंगे। आपका जो स्टेटस होगा वो शो करने लग जाएगा। हाल ही में मेरे पास कोई भी ऐसा स्टेटस नहीं है जिससे मैं आपको कंप्लीटली दिखा सकूँ। तो अगर आप देखना चाहते हैं स्टेटस गाइस तो हमारे इंस्टाग्राम आईडी एडवंसी टू फोर फाइव सिक्स पे मैसेज करना, मैं आपका कंप्लीटली सही कर दूंगा। आपका मैं चेक करके आपको बता दूंगा कि आपका पैसा कब तक आएगा। तो यहाँ पे गाइस आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर। फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।